नमस्कार, राम राम, जय गौ माता मित्रों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ अच्छे होंगे। और मित्रों, अगर आप मेरे पीछे बैकग्राउंड में देख पा रहे हैं तो ये तो अभी नाडी है, तो गांव की नाडी है। नाडी यानी जो हमारे इधर राजस्थानी भाषा में नाडा बोलते हैं, नाडा यानी तालाब, और जो नाडी है तालाब का छोटा स्वरूप है उसको नाडी कहते हैं। तो अभी मैं गोचर भूमि में खड़ा हूँ और आज मैं अपनी गोचर भूमि का आपको दर्शन करवाता हूँ। और अभी जो मैंने चरने के लिए गायों के लिए लिया है किराए पे, वहाँ पे नहीं ले जा रहा हूँ क्योंकि वहाँ पे अभी चारा थोड़ा बड़ा होना बाकी है। और गोचर भूमि हालांकि हमारे गांव में काफ़ी है, लेकिन यहाँ चारा उतना होता नहीं है, लेकिन शुरुआत में क्या है कुछ दिनों के लिए ठीक रहता है। तो गोचर भूमि कैसी है उसके आप आज दर्शन कीजिए मेरे साथ में, मैं आपको दिखा रहा हूँ। सबसे पहले तो मित्रों, जैसे ये आप देख सकते हैं नाडी है, और नाडी से अगर आप सीधा देखेंगे ये स्क्रीन पे जो देखो एक वो टावर है मोबाइल का, जो जियो का टावर लगा है, और वहाँ पे है हमारा गांव। तो ये यहाँ इस नाडी से जो ये बिंदु है, ये अगर आप देख सकते हैं यहाँ तक है, आगे थोड़ा सा आगे यहाँ है गोचर भूमि, यहाँ से शुरू होती है। और इस साइड में आप देख सकते हैं जो खिजड़ियों के यानी समी वृक्ष काफ़ी खड़े हैं यहाँ पे, ये खिजड़ियाँ हैं। तो ये दूर दूर तक यहाँ से लगभग इतना नहीं दिखा पा रहा हूँ मैं, लेकिन ये अगर आप इस जगह पे देखेंगे, आ, ये वाली जो जगह है, आ, ये जो जगह है अगर आप देख पा रहे हैं तो ये जगह है जो हमारी जो गांव की गौशाला है, जो सार्वजनिक गौशाला है, उसका वो आ, चारे का स्टोरेज बना हुआ वो दिख रहा है सामने। और उसके आसपास भी, भी गोचर भूमि है, काफ़ी गोचर भूमि उधर भी है, वो गांव के पास वाली है। और अगर मैं इधर आपको लेके चलूँ, ये इधर तो थोड़े लोगों के जैसे खातेदारी ज़मीन आ गई है, जहाँ पे ग्रीन ग्रीन आपको आगे नज़र आ रहा होगा, जो अंग्रेजी बबूल की झाड़ी के दूसरी साइड में लोगों के खेत है, जहाँ पे काफ़ी लोगों ने मेहंदी का प्लांटेशन कर रखा है। हमारे इधर मेहंदी के प्लांटेशन भी काफ़ी है। और ये जो है पूरी गोचर भूमि है, यानी थोड़े से खेत है ये सामने, और ये जो रास्ता जाता है वो आगे गोचर भूमि की साइड ही जाता है। और इस जो ये आपको एक बिजली का खंभा नज़र आ रहा होगा यहाँ पे, ये जो बिजली का खंभा गोचर में ही खड़ा है। और ये जो आप देख रहे हैं लाइन जो अंग्रेजी बबूल की ये झाड़ी की, उसके पीछे पूरी गोचर भूमि है। और टोटल गोचर भूमि हमारे यहाँ लगभग 800 बीघा के लगभग है। और उसके दूसरी साइड में फिर आगे दूसरे गांव की जो है सरहद आ जाती है। आ, ये आप पूरा देखिए। और अभी जैसे मानसून का टाइम है तो काफ़ी यहाँ देखो आप हर जगह हरियाली है और चारा भी होने लगे है। लेकिन क्या है कि मित्रों, गोचर भूमि आजकल क्या है कि इतनी सार संभाल करते नहीं है, हम लोग ही नहीं करते हैं। तो उस वजह से क्या है कि आ, ये क्या है कि पशु चरने से सिर्फ आ, जैसे गायें ही नहीं, गायों के अलावा क्या क्या अब क्या है कि क्या कहे, मतलब किसको दोष दे, हम खुद ही दोषी है। आ, हमारे खुद के लालच नहीं हम धीरे धीरे गोवंश को ख़त्म कर रहे हैं। तो अब क्या है, गोवंश की जगह क्या है कि जो भेड़ बकरी है, तो भेड़ बकरी चरने से क्या है कि ये भूमि है वो इसमें कड़ापन आ जाता है, क्योंकि इसको वापस तीन चार साल में एक बार हल्की सी जुताई हो जाए ना ट्रैक्टर से, तो ये क्या है वापस थोड़ा सा इसमें एक मतलब भूमि है वो पोली पड़ जाती है। तो पोली पड़ने से वापस चारा अच्छा होता है, लेकिन अभी इसमें कोई सार संभाल उतनी है नहीं, तो उस वजह से क्या है कि ये दिक्कत आ रही है, तो चारा कम हो रहा है। और भेड़ बकरी की भी ये समस्या है। अब भेड़ बकरी पालक भी करे तो भी तो क्या करे, क्योंकि गौ पालन अब उतना प्रॉफिटेबल उनके लिए नहीं रहा। उनके पूर्वज है वो गौ पालन करते थे और आजकल उन्होंने भेड़ बकरियां पाल ली है ज़्यादातर जो पुराने जो गोपालक थे, क्योंकि उनमें उनको प्रॉफिट ज़्यादा नज़र आता है। तो अब क्या है कि भेड़ बकरियां गोचर में ज़्यादा चरती है, तो अब वो <laughs> ये गोचर ना होके भेड़ चर या बकरी चर हो गई है। तो ये भी हमारी एक विडम्बना ही कही जाएगी। तो इससे क्या है कि चारे की कमी, अब इससे सफ़र सब कर रहा है, इससे मतलब दुखी सब है, लेकिन अब क्या करे कि हर कोई चाहता है कि भैया जो आज खाऊं वो मेरा है, कल किसने देखा। ये वाली जो मनोविचारधारा है वो हम लोगों में प्रवेश कर चुकी है। और ये सामने आप देखिए जो कैर की झाड़ी है, कैर जो राजस्थान की सूखी सब्जियों में माना जाता है, वो गर्मियों में शुरुआत में कैर आते हैं, अभी तो नहीं लगे कैर। ये कैर की दूर दूर तक कैर की झाड़ी फैली हुई है और इनके आसपास चारा भी खूब होता था, अब होता है, लेकिन अभी शुरुआती दिनों के लिए गायें यहीं चरने आती है, तो यहाँ पे ठीक है। तो ये गोचर भूमि है और गोचर भूमि में खेजड़ी भी काफ़ी है, खेजड़ी के जो समी वृक्ष है वो काफ़ी है और वो भी आप देख सकते हैं। इवन राजस्थान सरकार भी मानती है कि भाई जो मरुस्थलीकरण है, जो डेजर्टिफिकेशन हो रहा, मरुस्थल का प्रसार हो रहा है, उसके लिए भेड़ बकरियां भी काफ़ी हद तक जिम्मेदार है, क्योंकि वो एक तो चारा भी ज़मीन से पूरा खा लेती है कोई भी वनस्पति तो उससे क्या वापस उसमें फुटाव नहीं होता, ग्रोथ नहीं होती है। दूसरी क्या है कि भेड़ बकरी वाले फिर ये खेजड़ियाँ हैं, इनके लूंग है, यानी इनके पत्ते वो खिलाते हैं तो इनको काटते रहते हैं। तो जब किसी की खातेदारी भूमि में हो तो वो क्या है कि वहाँ पे को काटने नहीं देता है, तो वो तो क्या है कि अच्छी रहती है। और लेकिन अब क्या है कि गोचर में कोई इसका धनी दोरी नहीं, कोई मालिक नहीं, तो इसमें क्या वर्ष में दो दो तीन तीन बार तो फिर आखिर में ये ठूंठ रह जाते हैं। ये जैसे ये सामने देखिए खेजड़ी जो खड़ी है वो सूख जाती है, ठूंठ रह जाते हैं। तो ये भी एक कारण है। तो कहीं ना कहीं हमारी जो लालची प्रवृत्ति है तो उससे गोचर भूमि का विनाश हो रहा है। और अगर गोचर भूमि का विनाश होगा, पर्यावरण का विनाश होगा, तो कहीं ना कहीं वो हमारी जो लाइफ है उसको भी इफ़ेक्ट करेगा और ये हम लोगों को समझना चाहिए है। मेरा इस वीडियो के माध्यम से ये संदेश देने का प्रयास है। अगर वीडियो अच्छा लगे और हमारी गोचर भूमि फ़िलहाल अगर कहूँ कंपैरिजन कहूँ तो कई गांवों से अभी भी अच्छी बेटर है, लेकिन हमें बेटर से बेस्ट बनाने का प्रयास करना चाहिए। वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कीजिए। जो नए व्यूअर्स है प्लीज़ चैनल को सपोर्ट करो भाई, सब्सक्राइब करो। धन्यवाद मित्रों, राम राम, जय गौ माता।